नमस्कार दोस्तों, नॉलेज पंडित यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर आज से हम एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, ये पार्ट वन है। पिछले तीस सालों से जो एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं हम आपके लिए वो एमसीक्यू के फॉर्मेट में लाएंगे, साथ ही साथ आपको बताएंगे कि वो किस एग्जाम में आए हुए हैं। अब इस सीरीज को कंटिन्यू चलाएंगे, तो प्लीज़ आप यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यदि इसके बाद के पार्ट हैं वो सभी आपको बाद में मिल जाएंगे और लास्ट में भी शो हो जाएंगे। इस सीरीज से आपको ये फायदा होने वाला है कि पिछले तीस साल से हर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हम आपको कवर कराने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। प्लीज चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पूरा वीडियो जरूर देखिए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, सार्थवाह किसे कहते हैं? यूपीपीसीएस 2008 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा सार्थवाह कहलाते थे व्यापारियों के काफिले के प्रधान। ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया देखिए, मौर्य समाज का विभाजन सात वर्गों में विशेष तौर पर उल्लेखित है कहां पर? तो मौर्य समाज का विभाजन ये यूपीपीसीएस 2010 का क्वेश्चन है, मैगस्थनीज की पुस्तक इंडिका में दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है, निम्न में से किस विषय पर कौटिल्य के अर्थशास्त्र में न्यूनतम जानकारी मिलती है? आईएएस का क्वेश्चन है, प्री का 2004 का। गुप्तचर व्यवस्था की भी जानकारी है उसमें, व्यापार मार्ग की जानकारी है और राजस्व प्रबंधन की, कृषि पद्धति की जानकारी नहीं है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र मोस्टली आपका आपको पता होना चाहिए किस लिए था, तो ये आपका राजनीति से संबंधित था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से किस स्रोत में उल्लिखित है कि प्राचीन भारत में दासता नहीं थी? यूपी आरओ एआरओ का क्वेश्चन 2013 का क्वेश्चन है ये। यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका मैगस्थनीज की बुक इंडिका में यह उल्लेखित था कि प्राचीन भारत में दासता नहीं थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। विदेशियों को भारतीय समाज में मनु द्वारा दिया गया सामाजिक स्तर क्या था? तो विदेशियों को व्रात्य क्षत्रियों का स्तर दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। यह प्रश्न आपका यूपीपीसीएस 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है, प्राचीन भारत के निम्नलिखित ग्रंथों में से किसमें पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई है? तो विवाह विच्छेद की अनुमति किस ग्रंथ में दी गई है? तो ये दी गई है आपके अर्थशास्त्र में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आईएएस दो हजार छियानवे का ये क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार आया हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र क्या था? तो मौर्य काल में ये क्वेश्चन आपका यूके मतलब उत्तराखंड पीएससी 2010 में आया हुआ है। सबसे प्रसिद्ध केंद्र आपका था तक्षशिला मौर्य काल में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर तक्षशिला सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया देखिए, मौर्य समाज में दास प्रथा प्रचलित थी। यहां पर दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण। मौर्य समाज में दास प्रथा प्रचलित थी और कौटिल्य ने नौ प्रकार के दासों की चर्चा की है। यहां पर आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मतलब कथन ए भी सही है और कथन आर भी सही है और आर ए का सही व्याख्या करता है। मतलब मौर्य कथा मौर्य काल में दास प्रथा प्रचलित थी बिल्कुल सही, और कौटिल्य ने नौ प्रकार के दासों का उल्लेख किया है, यह भी बिल्कुल सही चीज है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें क्या पूछा गया आपसे, अशोक ने गया जिले में बराबर पहाड़ी पर किसके लिए गुफाएं खुदवाई थी? तो अशोक ने आजीवक के लिए गुफा खुदवाई थी। ये यूपीपीसीएस 2011 का क्वेश्चन है। आजीवक के लिए अशोक ने जो है बराबर पहाड़ियों पर गुफा खुदवाई थी। क्वेश्चन अगला देख लेते हैं, प्रश्न में पूछा गया है वह महाद्वीप जिसका दक्षिणी छोर अंटार्कटिका के सबसे नजदीक है। तो आपको बता दें ये rrb 2003 का क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका का दक्षिणी छोर जो है वो अंटार्कटिका के सबसे नजदीक है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले प्रश्न में पूछा गया है दक्षिणी अमेरिका के निम्नलिखित में से किस देश से होकर मकर रेखा नहीं गुजरती है? तो आपको बता दें यहां पर बोलीविया से होकर मकर रेखा नहीं गुजरती। ये cds का एग्जाम यदि आप लोगों ने दिया हुआ 2019 का लेटेस्ट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर बी बोलीविया यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। स्थानीय अमेरिकी द्वारा भारतीय लोगों को क्या नाम दिया गया था? तो जो अमेरिकी लोग हैं वहां पर जो भारतीय लोग थे, rrb 2006 का क्वेश्चन है, उनको बोलते थे अमेरिंडस। ऑप्शन नंबर सी अमेरिंडस बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। महाद्वीपों का नाम बताइए जो एक दूसरे के दर्पण का जो है दर्पण प्रतिबिंब बनाते हैं। तो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब बनाने वाले महाद्वीप हैं आपके अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका। ऑप्शन नंबर सी, ये cds 2011 क्वेश्चन है। अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब बनाते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाला देश कौन सा है? तो सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी लंबाई वाली सीमा वाला देश जो है आपका चिली है। ऑप्शन नंबर बी चिली बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 2019 बिहार psc प्री का क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया है पराग्वे की राजधानी कौन सी है जहां भारत के उपराष्ट्रपति ने मार्च 2019 में दौरा किया था? तो पराग्वे की राजधानी यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका असंसियन, ऑप्शन नंबर ए, ये राजधानी है पराग्वे की। और यहां पर भारत के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति ने हाल फिलहाल में 2019 में दौरा किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। एंडीज पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो एंडीज पर्वत श्रेणी mppsc 2012 क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश psc का। दक्षिण अमेरिका की सबसे जो है श्रेणी है, ऑप्शन नंबर सी महाद्वीप में स्थित है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपका mppsc 2006 का प्री का क्वेश्चन है। इसमें आपसे पूछा गया है कि पेरू किसकी राजधानी है, आपको यह बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लीमा की राजधानी है पेरू। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है? तो कौन सी है यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एंडीज पर्वतमाला विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड दो हज़ार चौदह का, दो हज़ार चार का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोटोपैक्सी कहां पर स्थित है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? तो कोटोपैक्सी जो है आपका वो स्थित है आपका इक्वेडोर में। ऑप्शन नंबर ए इक्वेडोर यहां पर सही आंसर हो जाएगा। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड 2004 का ये भी क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस हिल स्टेशन पर आपको छेपारा झरना, पोथमेंडू व्यू पॉइंट और अटुकाद झरना मिलेंगे? तो ये सभी जो फेमस हैं ये हैं आपके मुन्नार में। ये देखिए 2020 का क्वेश्चन है, बिल्कुल अभी लेटेस्ट क्वेश्चन है पिछले साल का, यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा गया है, मुन्नार में है, ऑप्शन नंबर ए मुन्नार यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन पूछा गया है तवांग हिल स्टेशन कहां पर अवस्थित है? तो आपको बता दें तवांग हिल स्टेशन अरुणाचल प्रदेश का एक फेमस हिल स्टेशन है, option number C Arunachal Pradesh यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया है भारत में वह राज्य जहां केवल तीन से चार महीने शुष्क मौसम रहता है, तो आपका वह राज्य है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी। यहां पर आपका शुष्क मौसम रहता है तीन से चार महीने केवल। rrb 2010 का, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड 2010 का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। चैल हिल स्टेशन कहां पर अवस्थित है? तो चैल नाम का हिल स्टेशन आपका हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है, ऑप्शन नंबर बी। ये आपका एसएससी सीएचएसएल आया था 2019 का क्वेश्चन, लेटेस्ट क्वेश्चन कहलाएगा ये भी। Himachal Pradesh option number B यहां पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस राज्य में बौद्ध स्थल टैबो मठ स्थित है? आईएएस प्री 2019 का क्वेश्चन। तो बौद्ध स्थल टैबो मठ जो स्थित है वो हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है, option number B Himachal Pradesh इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। बिहार psc 2019 का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर या फिर मेघालय। तो यहां पर भी आपका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश की। जो ऑप्शंस दिए गए उसके अनुसार कमेंट करके बताइए विधानसभा सीटों की सबसे ज्यादा संख्या भारत के किस राज्य में है, किस राज्य में सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें हैं भारत के? कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपका इंतजार रहेगा आंसर का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्री तट है, बताइए। तो भारत का वो राज्य है आपका गुजरात, जिसके पास सबसे लंबा समुद्री तट है। ऑप्शन नंबर बी गुजरात यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल <clears throat> सही आंसर आपका हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ये रहा, कोंकण तट कहां से कहां तक विस्तृत है? तो कोंकण तट आपका जो विस्तृत है वो है आपका दमन से लेकर गोवा तक। ऑप्शन नंबर सी यहां पर जो ऑप्शंस दिए गए उनके अनुसार दमन से गोवा तक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Option number C right answer है। 2018 में आया था ये, एसएससी सीएचएसएल के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्री तटीय सीमा सबसे छोटी है, बताइए। तो सबसे छोटी समुद्री तटीय सीमा यहां पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं गोवा, उड़ीसा, केरल, पश्चिम बंगाल। सिंपल सी बात है, गोवा बहुत छोटा राज्य, option number A. SSC CHSL 2018 का ये क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो ऑप्शंस के अनुसार यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश को कहा जाता है। ये यूके उत्तराखंड psc प्री 2013 का क्वेश्चन है, 2003 का क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
इसमें आपसे क्या पूछा गया है? समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है। ये आपका यूपी पीसीएस 2016 क्वेश्चन है। तो आपको बता दें यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है, कोई एक चीज सत्य नहीं है, बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर है यह ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती, ये गलत है, बिल्कुल देती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सत्य नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया है ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहां पर है? भारत के ऊपर, अफ्रीका के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर या फिर यूरोप के ऊपर। तो सबसे ज्यादा ओजोन छिद्र कहां पर है? वो है आपकी अंटार्कटिका के ऊपर, ये धीरे धीरे भर रही है। mppsc प्री का 2008 का क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। दोस्तों ऐसे ही एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन लाएंगे, तो प्लीज चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम आपको रोज ऐसे ही क्वेश्चन ले आएंगे और इसके पार्ट वाइज वीडियो बनाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी प्रोवाइड करा दी जाएगी। अंटार्कटिक क्षेत्र में ओजोन छिद्र का बनना चिंता का विषय है, इस छिद्र के बनने का संभावित कारण क्या है बताइए। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं आपके सामने। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्या क्या है? विशिष्ट ध्रुवीय वाताग्र पहले पॉइंट, दूसरा समताप मंडलीय बादलों की उपस्थिति, तथा तीसरा पॉइंट है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का अंतर्वाह। ये जो है ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आईएएस प्री 2011 का क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे क्या पूछा गया है? वैज्ञानिकों को निम्न टीमों में से किसने सर्वप्रथम अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया था? बताया था कि भैया वहां पर ओजोन छिद्र जो है पाया जा रहा है। तो आपको बता दें 2013 यूपी psc का ये क्वेश्चन है, ब्रिटिश टीम द्वारा पता लगाया गया था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर ब्रिटिश टीम, इन्होंने पता लगा के बताया था कि भाई ऐसी ऐसी घटना वहां पर हो रही है या दिक्कत है, छेद हो रहा है। सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी किरणों का कारण क्या हो सकता है? तो इससे आपको त्वचा का कैंसर हो सकता है। 2014 यूपीपीसीएस का क्वेश्चन है, <clears throat> त्वचीय कैंसर हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है, यह माना जाता है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्पादन बंद करने के पश्चात भी ओजोन परत ह्रास जारी रहेगा, ऐसा क्यों माना जाता है, क्या कारण है इसका? तो इसका कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन काफी दीर्घ अवधि तक क्रियाशील बने रहते हैं, जो वातावरण में फैले हैं वो बने रहेंगे, इसलिए जो है ये क्षेत्र एकदम से बंद नहीं होने वाला। अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? आपका अगला क्वेश्चन ये है। तो <clears throat> अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस यहां पर ऑप्शन नंबर ए 16 सितंबर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, इसका पार्ट अगला आएगा, आपको हर क्वेश्चन का पता चलेगा कौन से एग्जाम में आया हुआ है। बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे, पेपर में से निकाले गए क्वेश्चन रहेंगे। आपको कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर दो। प्रकाश सबसे अधिक गति किसमें करता है? rrb 2018 क्वेश्चन है, अभी रेलवे एनटीपीसी group d हुआ था ना, उनका क्वेश्चन है। प्रकाश सबसे अधिक गति किसमें यात्रा करेगा, अधिक गति किसमें रहेगी, पानी, निर्वात, वायु या पर कांच? इसका कमेंट करके आंसर दीजिए। इसका पार्ट दो चाहिए तो कमेंट करके बताइए, तो हम जल्दी से जल्दी आपको पार्ट दो भी लाएंगे। कमेंट जरूर करना कि सर पार्ट दो चाहिए तो हम जल्दी से जल्दी इसका पार्ट दो भी लाएंगे। दोस्तों को शेयर करो, आपको अब इस चैनल पर रोज वीडियो मिलेंगे ऐसे ही एग्जाम में आए हुए और कब पेपर किस पेपर में आए हुए ये भी आपको पता चलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।